अब बॉर्निंग ओल अफ यू रास्ट टॉपिक के बात कर रहे थे वह अपना था यूरेंरी सिस्टम में अपने उसको तीन एरिया इसके अंदर तीशू थे अपने पास देर आघ्रती एरिया जो टीशू शबचे पहले अवना था फाबास केप्शुल था अपना इनर मॉस्ट ले अपना अपना इनर मोस्ट लेयर किमिन पर आपने मायक्रोस्कोप का मतलब क्या है यह सब्सक्राइब करना है यह अपना प्रिम्ध हैgrass मैजर कलेक्स है और सबनाट चैप्सुल क्या इउरे रिनल पेप्लिय हो गए हीलियम रिनल सारी चीज़ा यहां पे माइक्रस्कोप से अपने अपने चीज़े हैं यहां पर यहां पर प्रेजेंट मिली है कि अपनाता है किड्नी जो है वह बंद्नी किस्से है कि किड़नी क्या है कंपोज्ट ओफ अबाउट वन मीनियल फंक्शनल उनिट ओफ दा नैप्रॉन एंड एक सीमिलर नंबर ओफ उस्पक्टिशम में किस से बंती ए लगबते मेलीन फंक्शनल उनिटन की होगी और सुपने करती है यो ट्रांस्पोर्ट यूरीन थ्रो दा पिरामिड्स अपनाता है रिनल पैल्विस रिनल पैल्विस गिव देर दा अपिरियन्स यहां से अपनी क्या है इनको सपोर्ट मिलती है जो किड्नी क्या है किसी से मिलके बनी है अपनी जो किड्नी है वो एक लगबग एक मिलियन फंक्शनल यूनिट ओफ नेफ्रों नेफ्रों से मिलके क्या है अपनी किड्नी बनती है और उसके साथ में हैल्प कौन करता है उनकी क्लेक्टिंग ट्विबल्स क्या करती है यूरील का ट्रांस्पोर्ट करती है नेक्स्ट पैंट अपनाता है ट्विबल्स किस से सपोर्टेट रहते हैं supported by a small amount of connective tissue connecting blood vessels nerve and lymph vessels यह इनसे क्या है connected रहती है कि अपना है यह जो structure है एक इस चीज की है नेफरोन की यह क्या है अपना नेफरोन के अपने को कौन सी कौन सी चीज़े मिरती है नेफरोन को अपने तीन बागों में है डिवाइड कर रहता है एक क्या है अपना पिसी टी है सेकिंड क्या है लूप ओफन ले होता है डिसीटी होता है collecting duct होती है यह इसके क्या है चार पार्ट होते हैं इसके बाद यह क्या रागिया वोमन कैपसूल आ गया गया लूप ओ फेल ले आ गया इसमें क्या होता है जितनी भी कलेक्टिंग ट्व जो है फिक है क्लेक्टिंग ट्यूब तियुब यह से कनेक्टेटी रहती है अपनी दिसके से किसे अपना लूप औरने किसे से रहता है PCT से यह स्ट्रक्चर है जो नेफरों इसके कंसिस्ट ओफ ट्यूब ट्यूब कलोज एट वन एंड अधर एंड और एंड ओपनिंग इन्टू एंटू ए कलेक्टिंग ट्यूब यानि कि जो भी अपनी ट्यूब्स जो है वह क्या है आपस में एक दूसरे से जुड़ी रहती है और यहां पर जाक्ति एक बोकिन आपने क्लेक्टिंग ट्यूबिट के अंदर बसक्ति घुड़ी भी रहती है और यह शारी कि सारी कहां कि जाक्योपन हो भी है अपनी यहां पर जाक्यों सारी कि सारी ओपन ओरी है The close or bind end is to form a cup-shaped glomerule capsule which almost completely enclosed in network of arteries the glomerulus. यह glomerule capsule है किस चीज़ से मिलके बना होता है जिसको आपन क्या बोलते हैं बोमन कैप्सुल बोलते हैं तो यह कहां पे है अपने यह जो है यहां पे यह क्या है अ यह क्या है ईफने की जो किदनी होती है अप्रोप्रोगों अधरी संथिमिटर वागों में है इसको अपने तीन भागों में डिस्क्राइब कर रखा है सबसे पहले अपना कौन साता है कि अब अब प्रग्जिमल कॉलेक्टी टीबलस एकिंड क्या है मेर्डिरी लूप से लास्ट क्या है DCT और यह किस से कनेक्ट रहती है अपनी क्लेक्टिंग डक्ट से क्या है कनेक्टेट रहती है इसके बाद अपनाता है series of the blood vessels in the kidney यानि कि जो अपनी kidney है उसके अंदर blood vessels की कौन सी series होती है जिससे जो अपनी filtration की process है वो पूरी होती है इसके अंदर क्या होती है तब से पहले क्या होती है renal artery present होती है renal artery के अंदर क्या होता है अपना जो अपना heart जो है वो जो blood pump करता है उसका 20% जो है वो क्या करती है अपनी renal artery blood receive करती है यह कहां पे आएगा उसके पास इसके पास ब्लट आए गाएगा यह इसकी शीरीज होती है यह ब्रेइज में क्या है रिनल आर्ट्री के बाद क्या है फ्रेंट आर्ट्री आर्ट्री आपके उसके प्लेड आता है फिल्टर की प्रोशेस हो जैती है यह दोनों के इस अदर डिफरेंश होता है किद्नी एड हीलियम दा रिनल आटरी दिवाद इन्टू स्मॉलर आर्टरी जो अपनी रिनल आर्टरी है वो किन दो भागों में डिवाइड हो गई आर्टरी जैंदर डिवाइड हो जाएगी मैं आर्टरी जो उसके अंदर क्या होगी कि आ इसके बाद जाएगी है इसने क्या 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 किए इसके बाद क्या हो है Xbox के न्दर ये इंटर वह गाई कि इसके बाद क्या होगा है यूदी सैं सब डिवाइडेड इंटू ट्रॉइटो में प्लष्टर ओव गुश्टр ओपिलरी स्वार्म दा ग्लो मेल rif दो वाद क्या होगा ग्लो मेणरउस की फॉरमेस्टर ओगी और क्या होगा यह क्या है? यह ग्लॉमरीलिस हो गया, यह क्या हो गया? इसके बाद आजाएगा, इसके बाद केपिलरी चाहीज नेट्रक में यह उसके बाद क्या होगा? सपलाइंग नेफरम क्या करेगा? नेफरम को सपलाइ करेगा The blood vessels lead away from the glomeroeus is afferent arterials. किस से लीड करेगा इसके बाद क्या होगा इट ब्रेक अब इन्टु ए सेकंड केपिली नेटर टू दा सप्लाइव ऑफ ऑक्सीजन एंड नूट्रेंस टू दा रिमांडर ओफ नेफ्रों यह क्या होगी के अंदर ब्रेकडाउन हो जाएगी और क्या होगा वहां पर सप्लाइ क्या करेगी कि किसको नेफरों को दो यह क्या है यह वह प्लो मिर्वलिस के पास के बाद क्या होगा वहांपे दुबारा से सब्सक्राइब हो वाह पर अपनी इप्रेंट के बाद क्या होगा अपनी इप्रेंट आच यहां कि यह क्या करेगी जो अपनी होती है टेंट नंबर सिय्कि यह मिंट के अञा कितनी नंबर ऑफ यूनिट जो है अनितょ वहां पे लेके जाएंगी जहां पर भी ब्लेड सप्लाई होती है उसके बाद क्या होगा वीनस रिटन होगा यानिकि जो आपने व्लेट शप्लाइब करती ओक्सीजन और नुट्रेंट्स आपने वहां पे छोड़ दिए उसके बाद क्या होगा वहां पे जो ओर मोंस है अर्मेट्रिल सब्किया होगा वहां से आप लेगे और तो यह किसके पास लेकि आएगी रिनल वेन के पास लेकि आएगी और जो यह renal vein जो थी अपनी यह क्या थी यह capillaries हो गई capillaries क्या करेंगी supply करती है नोंने supply करने के बाद return लेके आएंगी तो किसके पास लेके आएंगी यह अपनी renal vein के पास लेके आएंगी ठीक है और renal vein के पास लेके तो डिंबन क्या करेगा उसके बाद क्या करेंगगा इंफिरियर जो इंदर सकता है कुछ किसके बाद ने कि प्रेम तो बलेड और चैनल में दाओं मेरवेलर्युस इयूंत ए state तो यानी कि Yeah जो ब्लेड का प्रेशर और वो क्या रहेगा ज्यादा रहेगा इसकी तुल्ला मन अधर जुक अधर जो आड़्यों है उनकी तुल्ला में क्या रहेगा ज़दा रहेगा क्यों रहेगा because the diameter of apparent arterioles is greater than of apparent arterioles यानि कि इसका जो diameter हो क्या होता है ज्यादा होता है the glomerulus capsule consists of a single layer of epithelial cell जो glomerulus capsule है वो किस चीज़ से मिलके बना होता है अपना single layer of epithelial cell से क्या है मिलके बना होता है तो अपन बात करते हैं कि blood supply हो गई blood supply होने के बाद क्या होगा venus return आएगा यानि कि जो आपका blood था वो क्या होगा दुबारा से circulate होने के लिए दुबारा से return आएगा तो दुबारा से जब वो return आएगा तो कहां पे जाएगा वो जो अपनी capillaries जो थी capillaries कहां पे लेके जाएगी केपिलरी उसको लेके जाएंगी रिनल वेन के पास लेके जाएंगी और रिनल वेन क्या करेंगी रिनल वेन वहां उसको इंफिरियर वेना के वाद जो है ठीक है उसके अंदर वो ब्लेड को इंपटी कर देगी यह अपना क्या होगा विनस रिटन का सिस्टम हो गया इसके सब्सक्राइब की death of different arteries जो हाता है जयादा होता है कि इसके बाद यहां मैशने के आपको अई single layer of epithelial cell यानि कि जो आपकी epithelial cell है उससे क्या है यह आपका glow merular capsule बना हुआ है इसके बाद जो remaining जो collecting tubes वगरा है वो आपकी किस से मिलके बनेवी हैं single layer of specialized cell जो है उनसे मिलके बनेवी हैं कि बाद अपना point आता है तो नर्व सप्लाई to the blood vessels of kidney consists of sympathetic and parasympathetic nerve यानि कि यहाँ पे जो blood अपनी नर्व सप्लाई होती है वो कौन्चे होती है ओर टोनमिक टायप कि अपनी नर्व सप्लाई होती है जिसके अंदर के sympathetic परasympathetic जो ऊहरु जो है वह क्या करते है इसको नर्व को सप्लाई करते है कि तुर्प पॉइंट अपनाता है function of the kidney के function कौन से कौन से होते हैं सबसे पहला function होता है किड्नी का formation of the urine यानि कि क्या होगा यूरीन की formation यहां अप्र वाटर एंड यूरीन आउटपुड जो आपका वाटर बेलेंस बनाना है उसको यूरीन के आउटपुड का बैलेंस बनाना है नेक्स्ट कहाता है electrolyte balance electrolyte balance के अंदर क्या अगा जो आपके electrolyte जो है उनको क्या है वह को बैलेंस कर रहा है इसके बाद अपना फर्स्ट प्रेंट आता है और मेशन और यूरीन यूरीन की फॉर्मेशन कैसे हो रही है तक किड्नी कॉम यूरीन विच पास तो बाइदा यूरेटर टू दा किड्नी ब्लेडर फ्रॉम स्टोरेज प्राइड टू एक्सलेशन यानि कि किड्नी ने क्या किया किड्नी ने किड्नी क्या करती है किड्नी ने यूरीन को पास कर दिया कहां पर यूरेटर के पास और यूरेटर ने क्या किया यूरीन ब्लेडर के पास बेज देख किस चीज के लिए स्टोरेज के लिए वहां से क्या है वो बाहर निकल जाता है यह क्य सबसे पहले बना जो अपना यूरीन बनता है यूरीन को बनने के लिए कि इसके पहले लुगा होती है सबसे पहले होता है ultra filtration होता है Z legit आ प्रोक्सिमेट कितना रर्टो कित्ना होलता है´ प्रोक्शिमेट 30 लिटर जो है URA कि साहिकर जो है, तो तो अपने दो किड्ने के जो है। को अधिए करेंगे उसको इन कि यहांग और क्या होगा उसमें से 97-98 परसेंट तक क्या है वो रिखोप्षण की जाता है रिखोप्षान होने के बाद यह वो कि अप scientists Αंता है अल्टर स्फ़ैल रीज्ट यहां इसका इंदर इसका ज्यादा होता है क्यों το हह कि ज्यादा है इस के बाद किया है गलो मर्लस आगया यह पिशीरीग जो इस के अन्दर है इतनी यह डाइग्राम आपको बनाने है जिससे कहा है कि आपको इजिली समझ में आ हो है क्यों क्योंकि इस ब्लेड की सीरी जो अपने पड़ी युदा है फारेंट था एक नटा उसके बाद क्या फारेंट zh वहीं न की ढ़नी है के छाद्री का छाद मोइ को भूब दा-चाइब थ grasses झाल झाल इसके बाद अपना आता है filtration कैसे होता है filtration take place through the semi-parameral wall of the glomerulus and glomerulus capsule यहीं कि filtration कहां पर होता है अपना glomerulus and glomerulus capsule में क्या है अपना filtration होता है water and a large number of small molecules pass through all through some are reabsorbed later कुछ तो क्या है पास हो जाते हैं कुछ क्या है बाद में reabsorption की process उसके अंदर क्या है reabsorbed हो जाते है next point अपनाता है blood cell plasma protein and other large molecules are unable to filtrate through and remain in capillaries यहनि कि जो अपनी blood cells है plasma protein है और जो other large molecules है वो क्या है filtrate होने में enable रहते हैं तो क्या है यह सारे के सारे क्या है अपनी capillaries के अंदर deposit हो जाती है next point अपनाता है the filtrate in the glomerulus is very similar in composition to plasma with the important expression of the plasma protein यानि की glomerulus क्या है composition किसके लिए करता है the filtrate in the glomerulus is very similar composition to plasma with important expression of the plasma protein next point अपना क्या है filtration is essential by the difference between the blood pressure in the glomerulus and in the presence of filtrate in the glomerulus capsule filtration क्या होता है किसी भी दो चीज की अंदर से अगर जो प्रेसर कम ज़्यादा होगा तभी क्या है वहाँ पे filtration की process होती है और अपने बात किती की efferent का diameter ज़्यादा होता है ठीक है efferent arterial is less than that is the efferent arterial next capillary hydrostatic pressure कितना होता है approximate 7.3 kPa जो है क्या होता है capillary का hydrostatic pressure होता है और इसको अपन mercury में ड्राइड करते हैं तो 55 mm of Hg होता है osmotic pressure कितना होता है 4 kPa होता है 30 mm of Hg हो गया filtrate hydrostatic pressure कितना होता है 15 mm of Hg हो गया यह क्या है इसका प्रेशर है अपने किपनी के अंदर जो प्रेशर जो प्रेजेंट रहते हैं यह सारे की सारे क्या है प्रेशर होता है next क्या आएगा अपना Net Filtration Pressure फिर्टेशन प्रेशर है नेट फिल्टेशन प्रेशर क्या होता है capillary pressure minus Osmotic pressure then filtrate hydrostatic pressure आपना capillary का pressure कितना था 7.3 था Osmotic pressure कितना था 4 था filtrate hydrostatic pressure था तर था तो कितना हो गया अपना वन पंट जी के पी हो गया और अगर अपने इसको दुबारत बश्य देखते हैं तो 55 30 प्लस 15 इसको टू 45 अपना 10 mm of Hg क्या हो गया अपना प्रेशर हो गया कौन सा नेट फिल्ट्रिल प्रेशर जो अपना है वह कितना होता है 10 mm of Hg हो गया इसके बाद अपना यूरीन को मिल्ट्रेशन रेट के होती है अपनी जो किड्नी है वह एक मिनिट के अंदर कितना जो यूरीन है उसको क्या कर रही है वोही सारा का सारा क्या होता है कितनी व्रियूम यान कितना अमाउंट करता है तो एक हैर्थी अड़ेट का जी आपर कितना हुता है एक मिनिट के अंदर वो क्या है 125 एमल पर मिनिट क्या है वो करता है और इसको पर डे के अंदर करते हैं तो एक दिन के अंदर जो अपनी किड्नी है वो कितना फिल्टर करती है यह क्या है अपनी नेट फिल्टरेट प्रेशर कितना हो गया अपना 10 mm को अच्छी हो गया कितनी होगी अपनी 125 ml पर मिनिट हो गई देन आप्टर अपनी जो किड्नी है वह पर दे के इसाफ़ सब्सक्राइब करते हैं तो कितना फिल्टर करती है वन एटी लीटर हो है जो अपना डेलोट फ्लूड जो फ्लूड है उसको फिल्टर करती है इसके बाद क्या आएगा अपना सेलेक्टिव री अप्जॉप्शन के अपन बात करते हैं तो अपना कहां कहां पर होता है कैसे कैसे होता है प्रोसेस ओफ यूरीन फॉर्मेशन थ्रोडर स्लेक्टिव रीजॉप्शन के दुरान क्या हुआ उटेशन हो गया इस अपना पूरा को पूरा क्या है इस अपना यहां से आएगा ठीक है अग जाने के बाद क्वेदी सब्सेच के अंदर पेखर देख उसके सब्सेटने मेynı जाएगा और यह सारी और यह तो उपन कहां होती है अपनी collective ducts के अंदर क्या है अपनी open हो जाती है यह इसकी क्या है process होती है तो यह डाइग्राम भी है जो आप बना लो जिससे आपको easily समझ में आ जाएंगे चीजिए we need to add and then after qya ho ga reabsorption कहा कहा पर कैसे कैसे होता है selective it is a process by which the composition and volume of the glomerous filtrate are altered during its pass through the table loop and collecting tubes प्रोसेस के लिए कहां कहां पर आएगा और उसके बाद किसमें चला जाएगा क्लेक्टिंग रट्स में चला जाएगा अगया हुँआ है तो कुछ चीज़े क्या रहती है जो ब che observation भो जाती है कुछ चीजे नहीं उपाती है है तो वह क्या अपनी है न स्ट यूर इन में पर अब बात करते हैं कि हब कि कितना परसेंट होगा 25 परसेंट अपना हो ज्यूह राद हो जाएगा उसके बाद कितना सब्सक्राइग कितना कितना कटिंग कबास जाएगा तो कितना बचे आपने मैं में कितना होगा लूप औफ ए अजिवलो कितना होगा टो घ्र wij alum डीशिस एकना होगा 5 पर संट क्लेक्टिंग डाक्स में कितना होगा 2 से 3 पर्सेंट यह क्या है अपना की प्लोस्चेस होती है और यह अपना फिर भूोल जाता है कि देन आप्टर जो रिमेनिंग बसता है उसको क्या है पर सिक्रेशन के लिए बाहर हो जाता है तो पीसीटी में कितना होगा अपना 65 परसेंट हो जाएगा टॉटल रिप्रसेंट का लोपो फैले में अपना 25 परसेंट हो जाएगा डिसीटी जो अपना डिस्टल खुने कि अब इसप्रेशन हो जाते हैं तो यह अपना क्या है कि पीसीटी है फितना होगा यहां पे अपना twenty-five परसेंट यहां तक अपना यहां हो जाएगा है उसके ना पूले फेंटा है ल्एक अरफ जाएगा ठीक है जैन आपका है dct फीक है dct के अंदर आप लिखो यहां पर परसेंट जो है यहां पर आपका रिया जो जाएगा तो यहां पर कितना होगा 5% रीयोप्जोब्शन यहां पर जाएगी देन आपकी जो टुबिल्स है यह कहां पर उपन हो रही है collecting duct के अंदर जाके open होगी और यहां पर आपका कितना हो जाएगा 2 से 3% यहां पर रिप्जोब हो जाएगा तो कितना हो गया आपका 65, 25, 5 यानि कि आपका कितना बचा 2% बचा यानि कि वो क्या होगा यहां पर आप लिखो 65% कहा पे हो गयाutka iy happy ऑप 25 लिखनल हो यहां पर क्या है अपको सारे की साथ चीदेंगी ω credential जह जाएग गी है कि भुल दिया और जो प्लाइनट में बिस्ट्र पार्ट ऊसको क्या तो करते हैं तो नेफ्रों के डैग्राम में हुआ है यह अपना ने यह क्या है यहां पर इस प्रोसेस में तो आपका यहां तक रिफोर्ब कर लेंगी है इसके बाद जो लूप लाइक इस्ट्क्चर बनी फिके लूप लाइक स्ट्क्चर जो बनी ये कितना कर पाएगे 25% ये लूप कर लेगा आप्टर क्या है अपना ृसेटी कितना घर लेगा अपना 5% अपना DCT कर लेगा DCT के बाद यहां पर ओपन होंगी ठीक है और ओपन होंगे तो यह आपकी जो collecting debt जो है वो कितना कर लेगी दो से 3% कर लेगी देन आप्टर इस नेक्स जो प्रोसेस अपन नेक्स क्लास में डिस्कस करेंगे थैंक्यू